और आज सुबह सवा आठ बजे के लगभग बताया गया कि भी एक बस, प्राइवेट बस जो जा रही थी और उसमें पंद्रह सवारियां थी। और रास्ते में कुछ बरसात के कारण, बारिश के कारण कुछ बोल्डर सड़क पे गिरे होने के कारण जो है उसने बाहर से निकालने की कोशिश की और बस अनियंत्रित हो गई और उसके कारण नीचे गिर गई। लेकिन बस जो गिरी है उसमें उसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा था, क्योंकि सीधी ढांक तीखी खड़ी थी वहाँ पर, और उस कारण से बारह लोगों की दुखद मृत्यु उसमें हुई है, तीन लोग घायल हैं और उनको कुल्लू हॉस्पिटल में भेज दिया गया है। जैसे ही मुझे सूचना मिली, मैं उस वक्त हैदराबाद एयरपोर्ट पहुंचा था, वहां से सीधा चंडीगढ़ लैंड करने के बाद मैं सीधा स्पॉट पे यहां पर पहुंचा हूं। और जो घायल हैं उनका ट्रीटमेंट के लिए जो भी बेस्ट पॉसिबल हो सकता है यहाँ जोनल हॉस्पिटल कुल्लू में वो कर रहे हैं, और उसके बाद और भी कहीं करने की ज़रूरत होगी तो वो भी करेंगे। और ऐसे में दूसरा पार्ट जो जहाँ जिन लोगों की मृत्यु हुई है उसमें मुझे इस बात की पीड़ा है कि आ, स्कूल की बच्ची भी एक और एक आईटीआई का एक लड़का भी उसमें था, वो बता रहे हैं, और एक कॉलेज गोइंग स्टूडेंट भी इसमें थे। तो इसके अतिरिक्त जहां सरकार की ओर से जैसे मुझे सूचना मिली, मैंने हालांकि तुरंत मैं जो एडमिनिस्ट्रेशन को बता सकता था मैं बताया मैंने, क्योंकि मैं बोर्ड हो चुका था प्लेन में और उस कारण से बहुत लंबी बात नहीं हो। मैंने डिप्टी कमिश्नर कुल्लू को तुरंत ही कहा कि वहाँ पर टीम भेजिए और एनडीआरएफ की टीम और उसके साथ साथ में जो जो भी वहाँ पर मदद करने की ज़रूरत है वो तुरंत करिए। लेकिन फिर भी उसके बावजूद, प्रयास करने के बावजूद भी यहाँ बारह लोगों को नहीं बचाया जा सका। और जहां उनको रिलीफ देने की बात है, उनके परिवार के प्रति मैं संवेदना व्यक्त करता हूं और उनके परिवार को जो चार लाख और उसके अतिरिक्त जो हमारा ट्रांसपोर्ट से एक लाख रुपए, यानी कि कुल मिलाकर के पाँच लाख रुपए जिनकी दुखद मृत्यु हुई है उन परिवारों को हम देंगे। और उसके बाद जो घायल है उनके लिए जो बेस्ट पॉसिबल जो ट्रीटमेंट के लिए जो मदद करने की होगी वो करेंगे। प्रशासन पहुंचा, लेकिन थोड़ा रिमोट एरिया है, दूर है ये, और पहुंचने में थोड़ा विलंब हुआ। और ऐसे में हमने मैजिस्ट्रियल इंक्वायरी के आदेश दे दिए हैं और मैजिस्ट्रियल इंक्वायरी के बाद जो फैक्ट्स आएंगे उसके आधार पर जो है आगामी कार्रवाई करेंगे।
सर, पीएम की तरफ से भी संवेदना व्यक्त की गई है, हालांकि उसमें भी मृतकों की।
निश्चित रूप से हमारे पीएम साहब ने भी संवेदना व्यक्त की है, होम मिनिस्टर साहब ने भी संवेदना व्यक्त की है। होम मिनिस्टर ने तुरंत डायरेक्शन एनडीआरएफ की टीम को दी है और वो यहाँ पर पहुंचे भी। लेकिन उसके बावजूद भी घटना इस प्रकार की घटित हुई जिसमें बारह लोगों को नहीं बचा पाए।